फ्रेंड्स, यदि आप कार ड्राइव करते हैं तो आपने AC का यूज़ तो किया ही होगा, और अगर आप AC का यूज़ करते हैं तो आपने अपने डैशबोर्ड पे इन दोनों बटन को ज़रूर ऑब्जर्व किया होगा। क्या कभी आपने ध्यान दिया है कि इनका एग्जैक्ट यूज़ क्या है? अब आप कहेंगे इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये जो पहला बटन है इसमें सिंपल सी बात है, हवा अंदर के अंदर रहेगी, और ये जो बाहर का जो दूसरा बटन है वो बाहर की हवा को अंदर फेंकेगा। बस क्या इतना ही? दोस्तों, आज की इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं हम इस बटन के ऐसे यूजेज जो आपको शायद नहीं पता होंगे और ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल भी हैं। क्या है ये सब, आइए देखते हैं इस वीडियो में। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Knowledge Kingdom. चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि आखिर हमारे कार के डैशबोर्ड पे बने इन बटन का मतलब क्या है और इनका यूजेस कब और कैसे करना है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इन जो बटन का जो नाम है वो हम कहते हैं recirculation बटन। रिसर्कुलेशन नाम से जैसा कि आपको क्लियर हो रहा है कि ये हवा को रिसर्कुलेट करता है, चाहे वो कैबिन की एयर हो चाहे कैबिन से बाहर की एयर हो, इसका काम रिसर्कुलेट करना है। लेकिन इसको कब और कहाँ कैसे यूज़ करना है आगे देखते हैं। पहली सिचुएशन हम लेते हैं जिसमें हमारे पास बाहर का जो है क्लाइमेट है वो बहुत ठंडा है, यानी कि एक्सट्रीम ठंड है बाहर या ह्यूमिडिटी है। इस कंडीशन के अंदर आप क्या करेंगे? हमारी सामान्य बुद्धि कहती है कि अगर हमें बहुत ज़्यादा ठंड बाहर है तो हमें बाहर की हवा को अंदर नहीं लेना है क्योंकि हमें बहुत ठंड लगेगी। लेकिन यही गलती हम यहाँ करते हैं। आपको यहाँ ध्यान रखना है दोस्तों कि बाहर की आपको फ्रेश एयर को अंदर लेना है, यानी कि रिसर्कुलेटेड बटन को आपको यहाँ पर यूज़ नहीं करना है। क्यों? क्योंकि इसकी वजह से आपके fogging की समस्या नहीं रहेगी। अगर आपने बाहर की फ्रेश एयर को अंदर लिया तो जो आपकी धुंध जमती है, जो fogging होती है ग्लासेस पे, विंडशील्ड पे, वो समस्या आपको नहीं रहेगी। अब आप कहेंगे यार पहले इतनी ठंड है, मैं बाहर की हवा को अंदर लूँगा तो मेरी कार का टेम्परेचर का क्या होगा, मुझे कितनी ठंड लगेगी? घबराइए नहीं, आपकी कार इस तरीके से ट्यून्ड होती है, AC इस तरीके से ट्यूनिंग होती है कि आपकी कार उन ट्यूब्स में से होके आती है जिससे आपके क्लाइमेट पर फ़र्क नहीं पड़ता है। जो टेम्परेचर आप सेट करते हैं कार का टेम्परेचर वही रहेगा, बस आपको fogging की समस्या नहीं रहेगी और आप आराम से इस चीज़ को मैनेज कर पाएंगे। चलिए अब एक अगली सिचुएशन हम देखते हैं जिसमें जो बाहर का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा, यानी कि बहुत ज़्यादा गर्मी है और आप अपनी गाड़ी में अचानक आके बैठे हैं। इस सिचुएशन में आप क्या कहेंगे? अरे यार, आप सोचेंगे कि पहले बहुत बाहर बहुत गर्मी है, एक काम करते हैं मैं बाहर की फ्रेश एयर को अंदर लेता हूँ। अब इमेजिन करिए बाहर का जो टेम्परेचर है वो 45 डिग्री है, 40 डिग्री है, और इस सिचुएशन में आपने बाहर की फ्रेश एयर को अंदर लेने के लिए इस रिसर्कुलेशन बटन को आपने ऑफ कर दिया। क्या होगा? सारी गर्म हवा आपकी कार में आनी शुरू हो जाएगी और आपके AC को आपके इंजन पे एक्स्ट्रा एक्सर्शन करना पड़ेगा जो आपकी कार के इंजन के लिए ठीक नहीं है। इस सिचुएशन में हम इस प्रैक्टिस को ना करते हुए हम लोग क्या करेंगे, रिसर्कुलेशन बटन को ऑन करेंगे और यहाँ पर इसे ऑफ रखेंगे। अब होगा क्या, जब हमने इस बटन को ऑन किया तो कार के कैबिन की जो हवा है वो अंदर ही रिसर्कुलेट हो जाएगी। बाहर टेम्परेचर चाहे कितना भी हो जाए, लेकिन जो कैबिन की हवा है वो अंदर ही सर्कुलेट हो रही है, जिससे जो इंजन पे जो उसका डैमेज नहीं होता और एक हमें एक अच्छा रिजल्ट, अच्छी कूलिंग, बहुत फास्ट कूलिंग देखने को मिलती है। तो आप यहाँ समझ चुके दोनों सिचुएशन क्या हो चुकी है। चलिए अब आगे बात करते हैं। अब देखते हैं कुछ खास टिप्स जो आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं और इन टिप्स को अगर हम देखें तो पहला है, क्या हो जब आप ट्रैफिक सिचुएशन में फंस गए हैं। अब इस सिचुएशन में हम देखें तो इनका यूज़ कैसे और कहाँ करना है। पहले सिचुएशन, यदि आप ट्रैफिक में फंसे हैं, बाहर बहुत ज़्यादा धुआं है, पोल्यूशन है, इस सिचुएशन में आप याद रखें हमें बाहर का recirculation बटन को है ऑन रखना है, बाहर के फ्रेश एयर को हमें अंदर नहीं आने देना है और आपको इस सिचुएशन में recirculation बटन को ऑन रखना है ताकि बाहर का पोल्यूशन और जो जहरीला धुआं है आपकी गाड़ी में ना आए। दूसरी कंडीशन जो आपके पास लॉन्ग पार्किंग इन समर, यदि आपकी गाड़ी बहुत लंबे समय तक कहीं पार्किंग में रखी है और बहुत ज़्यादा बॉइलिंग स्टेट में आ चुकी है, गर्म हो चुकी है और अब आप अचानक उस कार में गए हैं बैठने, इस सिचुएशन में आप क्या करेंगे? आप बोलेंगे नेचुरली यार ठीक है, मैं, मैं दोनों में से कोई भी बटन यूज़ कर लूँगा। प्लीज़ ध्यान रखें, यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने जो, जो ग्लासेज है आप नीचे उतार दीजिए और थोड़ी देर सिर्फ दो मिनट के लिए अपनी गाड़ी को स्टार्ट रहने दें। इसके बाद जब आपकी गाड़ी पूरी कूल डाउन हो जाए उसके बाद आप यहाँ पर recirculation बटन का यूज़ करें, क्योंकि अभी भी हवा बाहर की गर्म ही है। इस सिचुएशन में आपके कार का इंजन डैमेज नहीं होगा। अगर आप कार में बैठते ही recirculation का यूज़ करते हैं तो जो कार के अंदर की हॉट एयर है वो अंदर ही घूमती रहेगी और एक्स्ट्रा बर्डन आपके इंजन पे पड़ेगा, जो आपकी कार के लिए ठीक नहीं है। तो जब भी आप कहीं बॉइलिंग कार, हॉट कार के अंदर जाके बैठें तो recirculation बटन को इमीडिएटली यूज़ ना करें, बल्कि कुछ मिनट्स आप कार को चलने दें, दो से तीन मिनट आप अपनी कार को कूल डाउन होने दें और इसे जब बाहर की हवा, नेचुरल हवा आपकी कार में आ जाए कुछ समय के लिए, थोड़ा सा हो सकता है आपको पेशेंस रखना पड़े, लेकिन आपके लिए कार के लिए बहुत ज़रूरी है। तो इस तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। मैं आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और आप आगे भी ऐसे वीडियो देखना चाहेंगे। यदि ये वीडियो आपको वाकई पसंद आया है तो इस चैनल Knowledge Kingdom को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको हमारे आने वाले और भी रोचक वीडियो के अपडेट्स समय-समय पर अपने मोबाइल पर मैसेज के रूप में मिलते रहें और आप इसी तरीके से हमसे जुड़े रहें। Thank you so much, thanks for watching this video, thank you.